आज हम C language में यूज होने वाले continuous statement के बारे में सिखेंगे तो continuous statement यूज क्यों होती है continuous statement हम तब यूज करते हैं जब हम चाहते हैं लूप में particularly किसी condition में हमारा सिरफ एक particular value के लिए आगे loop implement ना करें आगे loop execute ना हो फिर से अपनी iteration process अपनी looping process शुरू कर दे अब इसको अगर अच्छी से समझना है तो हम इसको example के तुरूँ समझ सकते हैं तो आये हम समझने की कोशिश करते हैं सबसे पहले for loop चलाया 0 से लेकि कब तक आई less than 10 means 0 से लेकि 9 तक चलेगा यहां पर मैं print करबा रहा हूं value i की अब देखिए if i की value 5 हो if i equal to equal to 5 means जब i की value 5 होगी तो क्या हो print f print करें skipping percentage d means जो value skip कर रहा है उसकी value बताएं यहरा continue okay सबसे पहले हम देखते हैं बीना continue के क्या उट बढ़ाती है 0 1 2 3 4 5 5 कौन सा था यह वाला यह वाला जो यहां पर percentage d वाला है यह 5 था ओके तो देखिया यह उसके बाद क्या आ गया फिर से 5 6 7 8 9 okay तो means यहां पर इसके बाद यह वाली value भी इसने 5 पर print की थी अब continue को लगा के देखते हैं क्या होता है 1 2 3 4 skipping 5 मैं इस 5 नहीं आया यहां पर 6 7 8 9 तो 5 value को इसने skip किया means जब continue आया तो यह यहां पर जाने की बजाए ड्रेक्ली यहां पर चला गया increment किया और check किया condition उसे satisfy कर रही है या नहीं कर रही है तो यह है continue statement यह भी काफी use होती है जो आप जब programming अच्छे से करेंगे तब आपको समझाएगा कि तक करे थैंक्यू